नमस्कार दोस्तों स्वागित है आप सभी का आपके अपने योटूब चैनल All Exam Guide Group पर दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए General Awareness के कुछ Questions लेकर आया हूँ जो की नवींतम परिक्षा प्रणाली एक दिवसी एक्जाम पर आधारित हैं Questions पचास हैं, Solve करना है, Check करना है, कितने Questions आपसे बनते हैं हर Cautions को Solve करने के लिए कुछ Second का समय मिलेगा, then मैं आपको आंसर बता दूगा अपना Score, Class के Last में ज़रूर शेयर करेगा चलिए, वीडियो पर जो आप Question देख रहे हैं, इसका आंसर बताइए दक्षन अफरिका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या था? तो इस Question के लिए सहत्र क्या हो जाएगा? तो दक्षन अफरिका में महात्मा गांधी जी द्वारा प्रकाशित पत्रिका इंडियन ओपीनियन थी नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट next question देखते हैं क्या पुछा गया है हीरा कुंड बांध किस राज्य में इस्थित है right answer क्या है बताइए चलि देखते हैं हीरा कुंड बांध ओडिसा में इस्थित है option number A महा नदी पर इस्थित ये बांध पूछा जाता है exam में Indian Liberal Federation की स्थापना किस ने की थी right answer क्या है बताइए चलि देखते हैं तो Indian Liberal Federation की स्थापना S.N.Benergy ने की थी right answer है option number A next question देखते हैं क्या पुछा गया है प्रथम बार राजपदी शाषन कब लागू किया गया था right answer क्या है बताइए चलि देखते हैं प्रथम बार राजपदी शाषन 20 जून 1951 को लागू हुआ था option number B question के लिए सहीतर हो जाएगा next question देखते हैं सलाल बांध किस नदी पर बनाया गया है right answer क्या हो जाएगा चलि देखते हैं इस question के लिए सहीतर क्या है तो सलाल बांध चिनाब नदी पर बनाये गया है right answer हो जाएगा option number C next question देखते हैं महातमा गांधी जी ने हिंद स्वराज की स्थापना हिंद स्वराज की रचना कब की थी जब वे कहां जा रहे थे बताइए चलि देखते हैं इस question के लिए सहीतर क्या हो जाएगा तो महातमा गांधी जी ने हिंद स्वराज की रचना जब वे जहाज से इंगलेंड जा रहे थे इंगलेंड से दक्षिन अफ्रीका जा रहे थे तब की थी next question देखते हैं क्या पूशा गया 42 सम्भीदान संसोधन अधिनियम 1976 द्वारा भारतिय राश्पती शाषन की 6 माह की अधि को बढ़ा कर कितना कर दिया तो right answer क्या हो जाएगा इस question के लिए तो 6 महीने की जो अधिती उसको बढ़ा कर 12 माह कर दिया गया था 42 सम्भीदान संसोधन 1976 के द्वारा next question देखते हैं टिहरी बान निम्न मैसे किन दो नदियों के संगम पर इस्थित है right answer क्या है बताइए चली देखते हैं इसका सहित्तर क्या हो जाएगा बात हो रहे है टिहरी बान की तो टिहरी बान भागी रती और भीलांगना नदी के संगम पर इस्थित है next question देखते हैं क्या पूश अगया है संगीत नाटक अकैडमी कहां पर है बताइए चली देखते हैं इसका right answer क्या हो जाएगा संगीत नाटक अकैडमी कहां पर है चली देखते हैं तो नई दिल्ली में स्थित हैं संगीत नाटक अकैडमी next question देखते हैं क्या पुशा गया यहाँ स्कीन पर भारत वा पाकिस्तान के बीच सीमांकन किस ने किया था right answer क्या हो जाएगा बताइए भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमांकन किस ने किया था चलिए देखते हैं तो sir siril red clip option no.b question के लिए सेत्र हो जाएगा भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमांकन किया था next question देख लेते हैं किसी राज में राजपती शाषन किसी परिस्थिती में अधिक्तम कितनी अवधी तक लागू किया जा सकता है तो right answer क्या हो जाएगा किसी भी राज में राजपती शाषन अधिक्तम कितनी अवधी तक लागू किया जा सकता है तो right answer हो जाएगा तीन वर्ष तक option number 20 question के लिए सहीतर हो जाएगा next question भारत का सबसे लंबा बांध कौनसा है right answer क्या है बताइए भारत का सबसे लंबा बांध कौनसा है राइट answer क्या हो जाएगा तो हीरा कुंडबान भारत का सबसे लंबा बांध है भारत की आजादी के समय कॉंग्रेस के अध्यक्ष कौन थे भारत की आजादी के समय कॉंग्रेस के अध्यक्ष कौन थे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा एक बार में कितने समय के लिए लागू होता है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा संसथ द्वारा प्रस्ताव पारित होने पर किसी राज में राश्पती शाशन एक बार में 6 महा के लिए लागू होता है नेक्श कॉशन देखते हैं क्या पूशा गया है भारत का सबसे उचा बांध कौन सा है चलि देखते हैं तो भारत का सबसे उचा बांध टिहरी बांध है option number D सहीत्र हो जाएगा नेक्श कॉशन देखते हैं निम्न लिखेते मैंसे कौन भारत छोड़ो आंधोलन में शामिल नहीं था राइट आंसर क्या है बताइए निम्न लिखेते मैंसे कौन भारत छोड़ो आंधोलन में शामिल नहीं था तो सहीत्र क्या हो जाएगा भीमरा अमेटकर जी भारत छोड़ तो आंदोलन में शामिल नहीं थे नेक्स कॉशन देखते हैं किसी राज्य में राजपदी शाषन के लागू हो जाने पर निम्ण मैंसे किन क्रतियों के अलावा राज्य प्रशाषन के सभी क्रत संगीय नियंतर्ण में चले जाते हैं तो राई का अंसर क्या हो जाएगा तटपर गोरकपुर इस्तित है राइट आंसर क्या है बताईए गोरकपुर किस नदी के तटपर इस्तित है सहित्तर क्या हो जाएगा तो गोरकपुर राप्ती नदी के तटपर इस्तित है राइट आंसर हो जाएगा नेक्स कॉशन देखते हैं राश्य फिल्म एवं विकास निगम की स्थापना किस सवर्ष हुई चलिए देखते हैं तो राश्य फिल में मम विकास निगम की स्थापना 1980 option number B caution के लिए सयत्र हो जाएगा 1980 में हुई इंकलाब का नारा इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया right answer क्या हो जाएगा इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंग के द्वारा option number D सयत्र हो जाएगा next question किसी राज में सामानिता किसके परामर्ष से राश्पती शाषन लागू होता है नासिक किस नदी के किनारे इस्थित है राइट आंसर क्या हो जाएगा बताएगा गांधी जी भारती राश्री कॉंग्रेस के अद्धच कितनी बार बने हैं तो राइट आंसर हो जाएगा option एक बार इस question के से इत्र हो जाएगा option number A next question देखते हैं क्या पुशक है राज्य में राश्पदी शाषन से तातपरिय राज्य में किसके सासन से है right answer क्या हो जाएगा राज्य में राश्पदी शाषन का मतलब राज्य में किसका साशन तो राज्य में राज्य पाल का सासन मतलब राज्य में राश्पदी शाषन next question देखते हैं साबर्मती नदी किस सहर के किनारे बहती है right answer क्या है बताइए साबर मती नदी किस सहर के किनारे बहती है सही उत्र क्या हो जाएगा चली देखते हैं तो अहमदाबाद शहर option number B question के लिए सेत्र हो जाएगा साबर मती नदी बहती है next question देखते हैं भारत में जब क्रिप्स mission आया उस समय भारत का वाइसराय कौन था भारत में जब क्रिप्स मिसन आया उस समय भारत का वायसरा है कौन था चली देखते हैं तो लॉर्ड लिन निथिन को option number B question के लिए सहीतर हो जाएगा जिस समय भारत में क्रिप्स मिसन आया उस समय भारत का वायसरा है था next question सम्मिधान के किस अनुचेत के तहट राज्जों में सम्मिधान एक तंतर के विफल होने पर राश्पदी शाषन लागू किया जाता है तो राइट आणसर क्या हो जाएगा राश्पदी शाषन कौन से अनुचेत के अंतरगत लगता है तो सहीतर हो जाएगा अनुचेत 356 option number D is question के लिए सहीत्तर हो जाएगा next question कावेरी नदी के तक पर कौन सा सहर इस्थित है सहीत्तर क्या है बताए कावेरी नदी के तक पर कौन सा सहर इस्थित है चलिए देखते हैं इसका right answer हो जाएगा तिरू चिरापली शहर कावेरी नदी के तक पर इस्थित है अगला कॉशन देखते हैं कि आप पुशा गया है Who lives if India dies किसकी उक्ती है Right answer क्या हो जाएगा Who lives if India dies किसने लिखी है ये Right answer क्या हो जाएगा चले देखते हैं तो ये बात है जवाहलाल नहरूजी की option number B कॉशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा Next question युद्य या बाहा आकरमण के कारण की गई आपात कालीन घोशना का संसत द्वारा अनुमोधन होना चाहिए कितने समय के अंदर होना चाहिए Right answer क्या हो जाएगा संसत को कितने समय के अंदर अनुमोधित कर देना चाहिए चले देखते हैं तो युद्ध अत्वा बाहा आकरमण के कारण आपात कालीन घोशना का संसत के द्वारा अनुमोधन जो है वो एक महीने के अंदर हो जाना चाहिए Option No.A सही इत्तर हो जाएगा Next question देखते है आयोध्या किस नदी के तट पर इस्तित है Right answer क्या है बताइए अयोध्या किस नदी के तट पर इस्तित है तो Right answer हो जाएगा सर्यू नदी के तट पर इस्तित है अयोध्या Next question देखते है किस ने कहा था मद्य रात्री के टकोर पर जब संसार सोता है भारत अपने जीवन बास्वतंतरता के लिए जाग उठेगा ये बात किसकी है राइट आंसर क्या हो जाएगा चली देखते है तो ये बात जवाहल लाल नहरू ने कही थी राइट आंसर हो जाएगा Option No.B Next question देखते है राजपती द्वारा राज्यों में राजपती शाषन उद्गोशना की कितने दुनों के भीतर संसत की स्विक्रती आवश्यक है तो राइट आंसर क्या है इस question के लिए आपके पास ये चार option है इन चार option से answer देना है चली देखते हैं तो इसका सेत्र हो जाएगा उद्गोशना के दो महा के अंदर संसत को स्विक्रती देनी होती है option number B question के लिए सेत्र हो जाएगा राइट आंसर क्या है बताइए भारत महोँच्षो की सुरुआट किस सुरुआट होई थी तो इस question के लिए सेत्र हो जाएगा 1982 में भारत महोँच्षो की सुरुआट होई थी नेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट चले देखते हैं तो चौरी चौरा नामक प्रसिद्धिस्थल गोरकपुर में हैं आप्शन नमबर A सही उत्तर हो जाएगा नेक्श कॉशन भारती सम्मिदान के अनुच्छे 352 के अनुसार राश्ची आपातकाल की घोशना किस परिस्थिती में की जा सकती है यह चार परिस्थितीयां हैं बताईए कौन सी परिस्थिती घोशना करने के लिए है आपातकालीन घोशना के लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा चले देखते हैं तो आपातकालीन घोशना जो है युद्ध, बाहा, अक्रमन, ससस्त्र, विद्रो इन स्थितियों में कर सकते हैं निम्न मैसे कौन सा सहर गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है राइट नहीं बसा है माफ करिएगा गंगा नदी के किनारे नहीं बसा है राइट आंसर क्या हो जाएगा चलि देखते हैं तो दिल्ली जो है यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है दिल्ली गंगा नदी के किनारे नहीं बसा है ब्रिडिस सरकार ने पहली बार यह गोशना की थी कि उनकी मनशा भारत में धीरे धीरे एक उत्तरदाई सरकार बनाने की है किसके द्वारा ये घोशना की थी बृडिटिस सरकार ने राइट आंसर क्या हो जाएगा बताएगा चार आप्शन है आपके पास में चली देखते हैं इस कौशन के लिए सेत्रो जाएगा तो बृडिस सरकार ने पहली बार यहां घोशना की थी कि उनकी मंसा भारत में धीरे एक उत्तरदाई सरकार बनाने की है अगस्त प्रस्ताव अगस्त 1917 की घोशना जो थी उसके तहत ये बात कही गई थी नेक्ट कॉशन देखते हैं गंगा नदी के किनारे इस्थित सबसे बड़ा शहर कौन सा है राइट आंसर क्या हो जाएगा गंगा नदी के किनारे इस्थि इस्थापना की थी राइट आंसर क्या हो जाएगा चले देखते हैं तो 1923 में चितरंजन दा सेवं मोतिलाल नहरू ने स्वराज पार्टी के स्थापना इलहाबाद में की थी ऑप्शन नमबर ए सई उत्तर हो जाएगा नेक्ट कॉशन कौन सा नगर किसी नदी के तक पर नह नहीं बसा है सही उत्तर क्या हो जाएगा चले देखते हैं तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भोपाल जीलों के किनारे बसा हुआ है या एक प्रकार से कहें भोपाल में बहुत सारी जीले हैं भोपाल किसी नदी के किनारे नहीं बसा है राश्रपती राश्री आपातकाल की घ कब कर सकता है तो राइट आंसर क्या है हतियार बंद विद्रो के आधार पर बाहरी आक्रमण के आधार पर युद्ध के आधार पर ओल आफ एवब इस कौशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा नहरू रिपोर्ट को अंतिम रूप से अगस्त 1928 में आयोजित सर्वद अलिय सम्म सुर जाएगा option number C next question दिखते हैं जानपुर किस नदी के तड़ पर इस्तित है राइट आंसर क्या है बताईए जानपुर किस नदी के तड़ इस्तित है सही उत्तर क्या हो जाएगा तो जानपुर जो है गोमती नदी के तड़ इस्तित है next question जमसेदपुर किस नदी के रेखा नदी के तक परिस्तित है जमसेतपुर भारत के किस राज्य में आता है बताओ कौन सी पुस्तक जवाहलाल नहरू द्वारा लिखी गई है राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए कौन सी पुस्तक जवाहलाल नहरू द्वारा लिखी गई है तो राइट आंसर हो वाश्या पातकाल की उद्गोश्रां तीन दिसंबर 111 को की गई थी option number A सेउत्त हो जाएगा, नेक्ष कॉशन दिखते हैं, ओजें किस नदी के किनारे है, राइच आंसर क्या है, तो जें छिपरा नदी के किनारे है, ओपशन दी, राइच आंसर हो जाएगा, नेक्ष कॉशन जलिया वाला बाग के नरसंगहार के समय भारत का वायसराय कौन था राइट आंसर क्या हो जाएगा तो जलिया वाला बाग नरसंगहार के समय भारत का वायसराय लौड चैम्सफोर्ड था नेक्श कॉशन आंत्रिक अशांती के आधार पर अब तक कितनी बार राजपती आपाथकाल, राश्ट्य आपाथकाल की उद्धोशना की जा चुकी है right answer क्या हो जाएगा बताइए तो आंत्रिय आंत्रिय कशांति के आधार पर अब तक जो है एक बार जो है उद्धोशना की जा चुकी है right answer हो जाएगा option number एक बार और ये है आपका सर्प्राइज कोशन सूरत किस नदी के किनारे इस्थित है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कैसे लगा वीडियो आपको वीडियो की लिंक को जादस जादस शेयर करिएगा वीडियो को लाइक जरू करें हमारी टीम और हमारा मनुबल बढ़ा रहता ह है साथ साथ दोस्तों आप सभी से निवेदन हैं आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन उन कर लें और वाला नोटिफिकेशन उन कर लें जिससे आपको हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलें चैनल पर रोज सुबह 6 बजे सुबह 10 बजे और शाम को 7 बजे वीडियो अपलोड होते हैं आप जो भी टॉपिक का वीडियो पढ़ना चाहते हैं देखना चाहते हैं करेंट अफियर्स जनरल अवेर्नेस और साइंस मैंसे आप हमें कमेंट करें हम आपके कमेंट पर वीडियो की लिंक दे देंगे हमारे पास 2500 से जादा अलग लग जो देखकर पढ़के आप अपने नोट्स बनाके आने वाली परिक्षा की तैयारी कर सकते हैं तो आप जिस भी सब्जेक्ट का वीडियो चाहते हैं इन तीन टॉपिक से आप बोलिएगा हम जरूर जल से जल्द आपके कमेंट पर रिप्लाई करते हुए वीडियो की लिंक वीडियो को जादस जादस शेयर करिएगा अधिक से अधिक शात्रों तक ये कॉशन्स पहुचे तब ही हमारी महनत सफल मानी जाएगी लाइक शेयर जरूर करें सब्सक्राइब करके चैनल को अगर आप हमसे लाइव पढ़ना चाहते हैं तो भी आप हमें कमेंट करें हम दोस्तों मिलते हैं नेक्स सेशन में जो भी आपका कमेंट है जरूर शेयर करीगा बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू सो मच